हेलो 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 बच्चों, ठीक है, क्या हाल है जनता, सब ठीक बढ़िया? I hope सब अपने घरों में होंगे। कोरोना का time, tough time, but as you know tough times brings best in us, ठीक है, and make us more relevant, ठीक है, and make us more resistant towards any kind of problem in life, ठीक है। तो इसी चीज़ के साथ अपन चलेंगे और आज मैं आपका chemistry mentor Akshay sir Utkarsh के प्लेटफॉर्म पर, ठीक है, लेक्चर्स लेकर आ रहा हूं और ऐसी चीज़ें लेकर आऊँगा, ट्रिक्स और टिप्स के साथ ही अपन पढ़ेंगे पूरी केमिस्ट्री और आराम से एकदम पानी की तरह चीज़ समझ में आने वाली है। बात आपको ध्यान रख देनी, एकदम क्रिस्टल क्लियर लेके चलेंगे, एकदम ऐसा नहीं सोचना है कि हार्ड सब्जेक्ट है। मैंने पहले ही बोला था इजी करना Akshay Sir के ऊपर छोड़ दो, मेहनत करना मैं तुम्हारे ऊपर छोड़ता हूं और एकदम पानी की तरह समझ में आएगा चीज़ें। बस जब जब मैं आता हूं नोटबुक और पेन लेकर बैठ जाना है, केमिस्ट्री को टफ नहीं मानना है, टफ तुम मानोगे, है बिल्कुल इजी सब्जेक्ट। अब देखो बच्चे पूछते थे सर आपको केमिस्ट्री में इंटरेस्ट कैसा आया? देखो भाई पहले क्या होता था ना, जब मैं यूट्यूब या कहीं पर भी कोई भी वीडियो देखता था तो मैं सोचता था यार ये क्या सब्जेक्ट है कि हरा पीला नीला डालो और बेसिकली कुछ लाल निकल के आ जाता था, तो यार ये होता कैसे था? जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं तुम लोगों की जगह बच्चा होता और मैं अगर ये कोई ऐसा वीडियो देखता कि मैं समझता ये यार ये जनता है, ये आदमी है, इसने सबसे पहले कोई काला सा लिक्विड डाला, फिर इसने एक हरा सा लिक्विड डाला, फिर ये इसने कुछ पानी जैसा डाला और जब ये चौथी चीज डालता है ये दूध जैसा सोल्यूशन, तो एकदम पूरा उफन के क्या हो जाता है, बाहर आ जाता है। तो मैं होता तो मेरे दिमाग में ये चीज़ें स्ट्राइक होती है यार ये होता कैसे है, ठीक है, इसलिए सब्जेक्ट को स्ट्रॉन्ग करने में मैं जुट गया था। And if you also want to know how this fascinating subject works, ये कहाँ कहाँ अप्लाई होता है, तो बस मेरे साथ जुड़े रहिए। और आज मैं आप लोगों के लिए 12th class वालों के लिए अमेजिंग ट्रिक लाया हूं। ऐसा कुछ नहीं पढ़ाऊंगा कि तुम्हें उल्टी होने लग जाए, वही चीजें पढ़ाऊंगा जो तुम्हें आती है 11th class में। अब वो है आपकी trick to paramagnetic and diamagnetic materials, ठीक है। I hope ये सब तुम 11th class में पढ़ चुके हो, जनरल चर्चा है, कहीं पर भी आप होंगे इंडिया के प्लेटफॉर्म पे, आप लोगों को पैरामैग्नेटिक और Diamagnetic Materials 11th class में बता दिए जाते हैं। अच्छा, तो आज की चर्चा क्या लाए हैं Akshay Sir? तो भैया आज की चर्चा है, जैसा कि मैंने बोला था, trick to paramagnetic and diamagnetic materials. ये जो टॉपिक दिख रहा है ना ऊपर पैनल पर, ये कुछ बच्चों को तो आती है डेफिनेशन तो वेल गुड है, लेकिन वो बच्चे जो कहते हैं कि अरे सर मुझे तो डेफिनेशन नहीं आती, तो टेंशन मत लो, मैं यहाँ पे बैठा हूँ, ठीक है ना, और केमिस्ट्री को इजी लेते हुए ही अपन को चलना है, और इंटरेस्टिंग नहीं भी हो तो बस लेक्चर देख लेना, वो इंटरेस्टिंग बन जाएगी केमिस्ट्री तुम लोगों के लिए। आगे बात समझ में। और हाँ, घर पे बैठे बैठे बोलना है, जब मैं बोलूँ समझ आता है जनता, तो बस घर पे बैठे बोले बैठे बोलना है, हाँ सर आता है, ठीक है। तो trick to paramagnetic and diamagnetic materials, ठीक है। तो जिन्हें नहीं आता है उनके लिए मैं पहले बता देता हूं कि पैरामैग्नेटिक और Diamagnetic Materials क्या होता है, ठीक है ना जनता। तो ध्यान से देखिए, पहले अपन बेसिक चीज पढ़ेंगे।
कि what do you mean by diamagnetic and paramagnetic materials. तो सबसे पहले अपन हेडिंग डाल देते हैं कि what do you mean by paramagnetic and diamagnetic materials. तो सबसे पहले इस सीरीज में लेने जा रहे हैं अपन Diamagnetic Materials क्या होते हैं। हाँ तो भाई जनता, Diamagnetic Materials क्या होते हैं, देखो इसमें आपको दो बातें याद रखनी है। सबसे पहली बात, सपोज फॉर एग्जांपल यहां पर मेरे पास रखा है एक मैग्नेट। क्या रखा है यहाँ पे? सपोज मेरे पास एक मैग्नेट, इंग्लिश मीडियम वालों मैग्नेट बोलेंगे और लोकल में अपन क्या बोलते हैं इसको, सपोज यहाँ पे क्या रखा है, एक चुंबक रखा है। क्या रखा है? एक चुंबक। अब ये मैग्नेट के पास जब मैं एक Diamagnetic Material लेके जाऊंगा, ये सपोज मेरे पास खाच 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 खाच, ये क्या है? एक Diamagnetic Material. समझ में आता है ना? हाँ सर आता है। अब जब मैं इस मैग्नेट के पास में एक Diamagnetic Material लेकर जाऊंगा तो ये आया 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 आया, ठीक है, जैसे इसकी मैग्नेटिक फील्ड में आएगा ये इसको क्या दे देगा? रिपल्शन दे देगा। क्या दे देगा ये इसको? रिपल्शन। हाँ, तो diamagnetic materials gives repulsion towards magnetic field. Magnetic field में जैसे आएंगे वो क्या करने लग जाएगा? रिपल्शन देने लग जाएगा। अच्छा, तो ये होता क्यों है सर? एक बार पहले इसको लिख लेते हैं। Diamagnetic Material आया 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 आया, जैसे आएगा ये यहां पर क्या देगा? रिपल्शन देगा। अच्छा, ये रिपल्शन क्यों होता है sir? Due to the presence of paired electrons. Diamagnetic materials में पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं एक ऑर्बिटल में, ठीक है ना? ठीक है, एक ऑर्बिटल है, उस ऑर्बिटल में पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे, पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे, इन्हीं पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की वजह से ये रिपल्शन देगा। ये आराम से जोड़े में है, जोड़े में है तो ये नहीं चाहते किसी से चिपके, तो बेसिकली चिपकेंगे नहीं तो ये क्या देंगे? रिपल्शन देंगे। तो दो बातें क्या ध्यान रखनी है, diamagnetic materials gives repulsion towards magnetic field. Second बात क्या ध्यान रखनी है, होता क्यों है? Because वहां पर क्या होते हैं? Paired electrons. ठीक है, समझ में आता है ना? हाँ सर आता है, कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है। अब एक बार इस चीज को लिख लेते हैं ताकि तुम लोगों को आसान लगे। तो what do you mean by diamagnetic materials, short में लिखा रहा हूं, ठीक है ना। तो बेसिकली the materials, the materials, ठीक है ना, which gives repulsion, the materials which give repulsion when they come close to magnetic field, when they come close to magnetic field, जब कभी भी मैग्नेटिक फील्ड के पास में आएंगे ये इसको क्या दे देंगे? रिपल्शन। मतलब तुम लाओगे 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 खच, लाओगे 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 खच, वो आते ही क्या देता रहेगा? रिपल्शन देता रहेगा। ठीक है ना? ठीक है। बस बात आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि इसमें क्या होते हैं? Paired electrons. दूसरी चीज रिपल्शन देते हैं Diamagnetic Materials. किस पे?
मैग्नेटिक फील्ड में। तो ये Diamagnetic Material का कंसेप्ट क्लियर है, एकदम क्रिस्टल क्लियर। नेक्स्ट चलते हैं, पैरामैग्नेटिक क्या होते हैं सर, ठीक है। तो पैरामैग्नेटिक मटेरियल्स क्या होते हैं, ध्यान से देखना। Paramagnetic materials are basically paramagnetic materials क्या होते हैं पैरामैग्नेटिक मटेरियल्स, लिखेंगे शॉर्ट में। अब देखो, अगर लिखेंगे पहले बाद में डायमैग्नेटिक समझ में आ गया ना, तो जस्ट उसका उल्टा क्या हो जाएगा, पैरामैग्नेटिक। इसमें कोई भी शक या डाउट वाली बात नहीं आनी चाहिए। तुम जानते हो Diamagnetic Materials क्या होते हैं, जो रिपल्शन देते हैं। तो बस सिंपल, पैरामैग्नेटिक मटेरियल्स क्या होंगे, जो अट्रैक्शन देंगे। Diamagnetic Materials क्या होंगे, जिसमें पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। पैरामैग्नेटिक मटेरियल्स में क्या होंगे, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स। इसमें इलेक्ट्रॉन अकेला रहेगा एक ऑर्बिटल में, ठीक है ना। तो सपोज मेरे यहां पर एक क्या है, मैग्नेट, ये मैंने यहां पर एक मैग्नेट बना दिया, यानी बोले तो क्या, चुंबक, ठीक है। अब इसके पास में मैंने सपोज एक क्या रख दिया है, पैरामैग्नेटिक मटेरियल। क्या रख दिया मैंने, एक पैरामैग्नेटिक मटेरियल। अब ध्यान से देखना, मैं Para को चुंबक के पास लाऊंगा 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 लाऊंगा, जैसे ही मैग्नेटिक फील्ड में आएगा खच, इसको क्या कर लेगा, अट्रैक्ट कर लेगा। क्या कर लेगा, इसको अट्रैक्ट कर लेगा। समझ में आता है ना? हाँ सर आता है, ठीक है। तो जैसे ही पैरामैग्नेटिक मटेरियल मैग्नेट के पास में आएगा, ये यहां पर क्या देगा, अट्रैक्शन। तो that means paramagnetic materials gives attraction towards magnetic field. अच्छा, अब ये होता क्यों है, वो क्यों होता है, due to the presence of paired electrons. ये क्यों होगा, due to the presence of unpaired electrons, ठीक है ना, ठीक है। तो बेसिकली यहां पर एक ऑर्बिटल में एक इलेक्ट्रॉन, इसका मतलब अनपेयर, कोई भी जोड़ी नहीं है, तो ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की वजह से होगा। ये अकेले हैं और अकेले होने की वजह से मैग्नेटिक फील्ड में क्या कर देंगे, अट्रैक्शन देंगे। तो इसकी भी दो बात याद रखनी है, paramagnetic materials gives attraction towards magnetic field, and जो इसमें होता क्यों है, because इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। इसको लिख लेते हैं एक बार अच्छे से ताकि इसको भी समझ में आ सके। शॉर्ट में द मटेरियल्स, बस जो उसमें लिखा है ना उसका उल्टा ही तो लिखना है यार, ठीक है। The materials which gives attraction towards magnetic field Which gives attraction towards magnetic field. ऐसे मटेरियल्स को क्या बोला जाएगा? पैरामैग्नेटिक मटेरियल्स। क्या बोला जाएगा ऐसे मटेरियल्स को? पैरामैग्नेटिक मटेरियल्स। ठीक है ना? ठीक है। अच्छा, दो बातें इसमें भी ध्यान रखनी है, क्या कि इसमें अनपेयर्ड होंगे और अट्रैक्शन होगा। तो यहां पर आपके दोनों Para और डाया कंप्लीट होते हैं। एक चीज वापस फटाफट रिवाइज करते हैं, ठीक है ना, साथ साथ में बोलते जाना आप लोग। होता क्या है, Diamagnetic मटेरियल्स को यहां लिखते हैं, Para को यहां लिखते हैं। Diamagnetic materials gives repulsion towards magnetic field, paramagnetic materials gives attraction towards magnetic field. Dia में पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, Para में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स। सिंपल बाइफर्केशन है, कोई भी रॉकेट साइंस, कोई भी तकलीफ वाली बात नहीं आनी चाहिए। मैंने कोई रॉकेट साइंस नहीं पढ़ाई है। अब ध्यान से तुम्हारी आंखें सिर्फ इसी पैनल पर होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि अब सर आप ट्रिक बताने वाले थे, तो अब मैं ट्रिक बताने वाला हूं। अगर आपने थोड़ी बहुत भी 11th अच्छे से पढ़ी है ना जनता, तो अगर Para और Diamagnetic मटेरियल्स फाइंड करने होते हैं तो मुझे बहुत बड़े-बड़े एमओटी और वीबीटी के डायग्राम्स बनाने पड़ते हैं। एमओटी में तो बहुत सारे डब्बे बनाने पड़ते हैं, उनमें इलेक्ट्रॉन भरने पड़ते हैं, खाच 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 खाच, ठीक है। और उन इलेक्ट्रॉन्स को कौन भरे? सर पूरे भरने पड़ते हैं क्या? नहीं। आने वाले 5 से 10 मिनट में आपके पास दुनिया का कोई भी डायएटॉमिक मॉलिक्यूल आ जाए तो आप उसका बता सकते हो कि सर ये डायामैग्नेटिक है, ये पैरामैग्नेटिक है, ठीक है ना जनता, ठीक है। तो अब आंखें सिर्फ कहां होनी चाहिए? पैनल की तरफ, ठीक है। तो अब मैं बताने वाला हूं आपको ट्रिक, इंपॉर्टेंट ट्रिक है, ढंग से देखना, आईआईटी नीट और बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में काम आ सकती है अगर आपको Para और डाया चेक करना है किसी भी डायटोमिक मॉलिक्यूल का। तो अगर सपोज फॉर एग्जांपल मुझे कोई भी डायएटॉमिक मॉलिक्यूल मिलता है, ठीक है, मुझे कोई भी डायटोमिक मॉलिक्यूल मिल गया एक्स वाई जेड और मुझे बोला जाए बताओ ये डाया है Para, कुछ नहीं करना है, तुम्हें सिंपल एडिशन आना चाहिए। अगर सिंपल एडिशन करना आता है तो तुम कोई भी दुनिया का डायटोमिक मॉलिक्यूल बता सकते हो कि वो पैरामैग्नेटिक है या फिर वो डायामैग्नेटिक है। अब एडिशन भी नहीं आता है ना यार, तो उसकी मैं हेल्प नहीं कर सकता, ठीक है ना। तो बेसिकली करना क्या है, आपको इलेक्ट्रॉन का सम करना है, हाँ, इलेक्ट्रॉन्स को जोड़ देना। अगर आपका उस डायटोमिक मॉलिक्यूल के इलेक्ट्रॉन का सम, ध्यान से वर्ड्स की तरफ देखना, इसलिए मैं धीरे-धीरे इन्फोर्स करके बोल रहा हूं। अगर इलेक्ट्रॉन का सम इवन आता है, क्या बोला मैंने, अगर इलेक्ट्रॉन का सम इवन आता है और अगर इलेक्ट्रॉन का सम ऑड आता है, अगर इलेक्ट्रॉन का सम इवन है तो वो क्या होगा, वो होगा डायामैग्नेटिक, ठीक है। अगर इलेक्ट्रॉन का सम ऑड आता है तो वो क्या होगा, पैरामैग्नेटिक। इसमें कोई भी शक या डाउट वाली बात नहीं आनी चाहिए, ठीक है ना जनता, ठीक है। अब देखेंगे ध्यान से, अगर इवन है डाया कर दो, अगर ऑड है Para कर दो। यार इससे सिंपल मैं नहीं कर सकता। डायटोमिक मॉलिक्यूल आया, इलेक्ट्रॉन को ऐड करो, इवन है तो डाया, ऑड है तो Para, ठीक है, करके देखते हैं, देखो ध्यान से। अच्छा अब ये ट्रिक है, ट्रिक हमेशा काम नहीं करती है, उसमें कुछ एक्सेप्शंस होते हैं। इसका एक्सेप्शन क्या है देखो, मैं फिर कह रहा हूं, इसलिए इसको लाल इंक से लिख रहा हूं ताकि तुम लोग इसमें कोई भी गलती नहीं करो। एक्सेप्शन आएगा 10 और 16 पे, मतलब 10 और 16 आर इवन नंबर्स, बट अगर ये सम आता है तो डाया मत लिख के आ जाना पागलों की तरह। अभी मैं बता रहा हूं, अगर ये सम आता है तो उसको क्या लिखोगे, पैरामैग्नेटिक। ये एक्सेप्शन है, ध्यान रखना। इसको क्या लिखेंगे अपन, पैरामैग्नेटिक। अभी मैं मार्क कर रहा हूं, इसको 7 स्टार मार्क कर लो जनता अपनी नोटबुक में, फटाफट फटाफट फटाफट, और डॉलर टॉपिक डाल दो। डॉलर की कीमत जैसे ज्यादा है, इस एक्सेप्शन की कीमत ज्यादा है, क्योंकि ट्रिक तो समझ आ जाएगी लेकिन एक्सेप्शन नहीं समझ आया तो वहां पे गलती कर लोगे एग्जाम्स में, ठीक है। चलिए अब अपन अप्लाई करते हैं कुछ एग्जाम्पल्स। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं तुमको दे दूं कि हाँ भाई मेरे को निकाल के बता N2, मुझे बताओ N2 Para है या डाया, तो वहां पर एमओटी के डायग्राम्स बनाने का टाइम नहीं रहता है, करना कुछ नहीं है। N2 इसका मतलब नाइट्रोजन कितनी, 2, एक नाइट्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, फटाफट बोलेंगे, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen. एक नाइट्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन, 7 इलेक्ट्रॉन्स, तो इसके पास भी 7, इसके पास भी 7, 7 प्लस 7 फटाफट बोलो 14। इसका मतलब 14 इज इवन नंबर और ऑड नंबर, फटाफट बोलेंगे even odd, even odd, even odd होगा इवन। इसका मतलब ये क्या होगा, Diamagnetic Material, ठीक है। अब एक और ट्राई कर लेते हैं तुम्हारे कॉन्फिडेंस के लिए। अगर मैं तुम्हें बोलूं कि मुझे फाइंड करके दिखाओ कि C2 क्या है, ठीक है, C2, C2 एक डायटम है, मैं दो कार्बन को जोड़ दूंगा, और बताओ अगर दो कार्बन को जोड़ दूं तो वो डायमैग्नेटिक बनेगा या पैरामैग्नेटिक। करना कुछ नहीं है, C कितने कार्बन, दो कार्बन, ठीक है, एक कार्बन के पास कितने इलेक्ट्रॉन, 6, दूसरे के पास भी 6, 6 प्लस 6 12, इवन या ऑड, इवन, तो इसका मतलब ये भी क्या हुआ, डायामैग्नेटिक, ठीक है ना, ठीक है। अच्छा इस ट्रिक को तुम हेटेरोडायटॉमिक मॉलिक्यूल पे भी अप्लाई कर सकते हो। जब सेम सेम जुड़ते हैं तो उसको बोला जाता है होमोडायटॉमिक, जब अलग-अलग जुड़ते हैं तो उसको क्या बोला जाता है, हेटेरोडायटॉमिक। जैसे यहीं पर लिख देते हैं CO, यानी कार्बन मोनोऑक्साइड। कौन कौन से एटम है फटाफट बोलेंगे। एक कार्बन है, दूसरा क्या है? ऑक्सीजन। तो एक कार्बन, दूसरा ऑक्सीजन। कार्बन के पास कितने इलेक्ट्रॉन? 6 इलेक्ट्रॉन। हाँ होशियार हो रहे तुम लोग तो, ठीक है। ऑक्सीजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन? 8 इलेक्ट्रॉन। फटाफट बोलो सम कितना आएगा? 6 प्लस 8 करोगे तो सम कितना? 14। तो इसका मतलब 14 क्या है? इवन या ऑड? इवन। इसका मतलब डाया या Para? डायामैग्नेटिक। पीछे वालों समझ में आया ना? हाँ सर आया। अब ध्यान से देखेंगे ये क्या है? डायामैग्नेटिक। हेट्रो में भी कर सकते हैं। अच्छा अब ट्राई करते हैं चार्ज वाले, ठीक है। चार्ज अगर आ जाए तो क्या करेंगे सर? चार्ज वालों में क्या करेंगे, जैसे सपोज मैंने तुम्हें बोला N2 plus find करके दिखाओ कि डायामैग्नेटिक है या ये पैरामैग्नेटिक है। देखो ये जनरल बात सबको पता है, नाइन टेंथ के बच्चों को भी पता रहती है यार, ठीक है ना, कि प्लस का मतलब इलेक्ट्रॉन गया, माइनस का मतलब इलेक्ट्रॉन आया, ठीक है ना, ठीक है। तो इसका मतलब पहले तो बात ढंग से देखो, N कितने हैं? 2, तो N2, एक N इधर एक N इधर, एक नाइट्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन? 7, तो यहां पे भी 7। अच्छा प्लस का मतलब एक इलेक्ट्रॉन अब निकालना है, तो इस नाइट्रोजन के पास होने तो कितने चाहिए थे? 7, लेकिन प्लस चार्ज है ऊपर, तो एक इलेक्ट्रॉन क्या कर देगा? तू निकाल देगा। एक इलेक्ट्रॉन अगर मैं इसमें से निकाल दूं तो 7 का क्या लिखोगे? 6। तो बस एक एटम में एक इलेक्ट्रॉन को कम कर देना, सिंपल सी बात है, जो भी चार्ज दिया हुआ रहता है। तो बेसिकली सम कितना आया? 7 प्लस 6 गिव्स what? 13। इसका मतलब 13 इलेक्ट्रॉन, ऑड या इवन? ऑड। इसका मतलब ये डायामैग्नेटिक हो गया, पैरामैग्नेटिक। तो इसका मतलब ये क्या होगा? पैरामैग्नेटिक मटेरियल्स। ये अट्रैक्शन देगा या रिपल्शन देगा? ये अट्रैक्शन देगा भैया, ठीक है ना। अच्छा अब सर एक्सेप्शन का भी एक एग्जांपल बता दो ना। एक्सेप्शन का भी एक एग्जांपल बता देते हैं यार तुम लोगों को, ठीक है। इसको लाल इंक से कर लेते हैं ताकि तुम्हें समझ में आ सके। बेसिकली O2, ठीक है, ऑक्सीजन, कितनी ऑक्सीजन है? 2 ऑक्सीजन, तो एक ओ ये रहा, एक ओ ये रहा। एक ऑक्सीजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन? 8 इलेक्ट्रॉन। तो 8 प्लस 8 गिव्स what? 16 electrons. और 16 हमारा है, मैंने पहले बोला था एक्सेप्शन है 10 और 16, तो अगर 16 आ रहा है तो है तो इवन, लेकिन एक्सेप्शन है तो क्या कंसिडर करोगे? पैरामैग्नेटिक। इसका मतलब O2 क्या हुआ? Paramagnetic material. ठीक है ना जनता, ठीक है। तो बस यहां पे लेक्चर को समाप्त करते हैं। I hope आप लोगों को ये लेक्चर अच्छा लगा होगा, और इस ट्रिक में अब से कोई भी क्वेश्चन आएगा तो कभी नहीं भूलोगे, हमेशा उत्कर्ष और Akshay Sir को याद करते रहोगे। तो यहां पे मैं लेक्चर खत्म करता हूं, इंजॉय करते रहिए केमिस्ट्री को, तब तक के लिए नेक्स्ट लेक्चर के लिए वेट करते रहिए, and thank you so much.